नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब आसा करता हूँ अच्छे होंगे मेरा नाम है सानोच कुमार उमंग स्टडी में आप सभी का स्वागत है तो फ्रेंट्स अभी में लोग प्रेजेंट हैं TCS I1 डिजिटल जो धनबाद जार्खन के सामने में तो जितने भी गुरूबडी के स्टुडेंट्स हैं आप सभी स्टुडेंट्स जिस दिन का बेसबरी से इंतजार कर रहे थे क्योंकि आपको पता होगा कि जब से अप लोग का रिलवे का प्रोटेस्ट हुआ था तब से इस्टुडेंट्स की हर एक बात का रिलवे पूरी तरह से ध्यान रखती है कहीं न कहीं यही कारान है कि आपने देखा होगा जब आप लोग का अनरबी एंटीपीसी का सिव्डिटू का एक्जामनेशन चला था तो हमारा जो ओफीस है वो एक्जाम सेंटर के जॉस्ट ओपोजिट में है तो भारी संख्या में स्टुडेंट्स हमारे पास आये थे हम लोगों ने स्टुडेंट्स की रुकने की व्यवस्ता की थी इस बार हम लोगोंने घुरूपीसी के स्टुडेंट्स की रुखने की व्यवस्ता किया अम लोगोंने प्रापर अपने कम्यूनिटी पोस्ट में अपने ओफीस का एड्रेस भी डाल दिया था ताकि कोई भी स्टुडेंट यहां पर आये तो आसानी से वह यहां पर रुख सके दिक अभी तक फिलाल हमारे पास किसी प्रकार का कोई student का मतलब की contact नहीं हुआ है जिदी और कोई student हमारे पास आते हैं तो आप लोग बेज़ी ज़क आईए हमारे स्तर से जो भी पन पाएगा हम लोग बिल्कुल आपके लिए ववस्ता करेंगे फिलाल हमारे पास आपके लिए अभी अभी थोड़े ही देर पहले मेराथवन क्लास को भी समाप्त किया है और नुमेरिकल्स का भी बेस्ट पीडियेप त्यार किया है तो मनीश सर क्या कहना चाहेंगे आप बच्छों के लिए आज आखरी रात है कल बच्छों की एक्जामनेशन होने वाली है बहुत- लोग साइंस आपको कंटेंट दिये हैं तीन हजार कोशन वाला और आज आपका लगवंग मेराथेर आपका क्लास चला है पूरा लगातार साइंस का नुम्रिकल्स का जो है दोनों का पीडियेव जो है आप लोग ले लिजिए खूज से प्रैक्टिक्स कीजिए यह नहीं कह कोशन आपको पूरा जो पीडियेव से पूरा आपको कॉमन दिखाएंगे कि देखिए आपका यहां से कोशन आपके कैसे कैसे आया हुआ है एक चीज़ में सभी स्टुडेंट्स को इजाम से पहले कुछ मातवपून इस्ट्रक्शन दूगा देखिए जितनी भी तैयारिया करनी थी अलड़ी आप लोग कर चुके हैं अब जो यह आपका लास्ट नाइट है आराम से सभी स्टुडेंट्स रेस्ट करिए जहां पर भ दो आप लोग अपना आइडेंटिटी कार्ड ले लिए जिसमें आपका अधार कार्ड भी रहेगा चुकि आपका अधार का बायोमेट्रिक ऑथंटिकेशन भी होने वाला है और हम लोगों ने आपकी सहुलियत के लिए कि जो टीम इस सेंटर के अंदर अधार की वेरिफिके स्टूडेंट्स के लिए एवलेबल रहेगी तो सर आप लास्ट में कुछ कहना चाहेंगे तो ठीक है तो भी सभी को बेश्ट अब लग तो पहला बात और एकदम सांती दिमाग से एक्जाम को देना है और एकदम कूल माइंड में अब आप जितना तयारी की है उतना काफी ह अब आपको सिंपल ही तरीका जो है सिंपल आप फ्री माइंड आईए फ्री माइंड से जो अच्छे तरीका से एकजाम दीजिए बेश्ट अब लग आप सभी को तब मिलते को नेक्स पीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत